हेलो दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR. ये है new Bajaj Pulsar 150 Neon ABS BS6। Pulsar 150 में तीन वेरिएंट आते हैं और तीन कलर का ऑप्शन मिलता है। और ये है pulsar 150 neon ABS का नियॉन रेड कलर। और इसके फीचर्स क्या है, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का विंड शील्ड का ग्लास मिल जाता है जिसके ऊपर bajaj का लोगो दिया गया है और इसके नीचे की साइड में रेड कलर की स्टिकरिंग मिल जाती है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। और यहाँ पर आपको बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि आपको इस बाइक में पहले भी मिलते थे। और इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है और इसके ऊपर की साइड में दो पायलट लैम्प देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ से आप इसकी हेडलाइट की रोशनी को देख सकते हैं और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले टायर की ग्रिप को देख सकते हैं। और ये इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो भी डुअल टोन कलर में दिया गया है। और यहाँ पर आपको सिंगल चैनल ABS मिल जाता है 260 mm की डायमीटर के साथ में। और इसके रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है ऊपर की साइड में। और यहाँ पर आपको अस्सी सौ सत्रह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और ब्लैक कलर के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इसके ऊपर रेड कलर की स्टिकरिंग मिल जाती है। और इसमें आपको जो है टेलीस्कोपिक कन्वेंशनल फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। बात करें इसके मीटर कंसोल की तो इसमें आपको वही पुराना वाला मीटर कंसोल मिल जाता है। यहाँ पर आपको आरपीएम का मीटर दिया गया है और नीचे की साइड में आरपीएम की लिमिट की इंडिकेशन लाइट दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है फ्यूल की रीडिंग और किलोमीटर पर आवर स्पीड की रीडिंग और किलोमीटर की रीडिंग देखने को मिल जाती है। इसके साथ ही इसमें जो है साइड स्टैंड और लो बैटरी इंडिकेशन भी लाइट मिल जाती है। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है turn signal indication light, gear की न्यूट्रल लाइट और यहाँ पर मैन हेड लाइट और ABS की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ से आप इसकी हैंडल बार रोड को देख सकते हो। और यहाँ पर आपको वही पुराने वाले साइड मिरर मिल जाते हैं जो आपको पुरानी प्लेटिना बाइक में मिलते थे। यहाँ पर passing switch, low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। जैसा कि इस बाइक में दो हॉर्न दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच और नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। इसके फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 15 लीटर की दी गई है और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर यहाँ पर आपको एक रबर का टैंक पैड देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। और यहाँ पर आपको पल्सर का थ्री में लोगो मिल जाता है जो कि रबड़ का है। और इसके फ्यूल टैंक के काउल के ऊपर भी रेड कलर की स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है। ओवरऑल इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। यहाँ भी आपको रेड कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। और इसका पीछे वाला जो टायर साइज है वो सौ नब्बे सत्रह का दिया गया है। एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक का ऑप्शन पीछे की साइड में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर एक ब्लैक कलर का टायर हगर दिया गया है। और इसके पीछे वाले सस्पेंशन की बात करें तो twin shocks absorber gas filled with canister type के सस्पेंशन दिए गए हैं जिसको आप आसानी से एडजस्ट भी कर सकते हो अपने वेट और डिमांड के हिसाब से। इसकी सीट की क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल सीट मिल जाती है। इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी सॉफ्ट दी गई है। और इसके सीट काउल के ऊपर 150 का थ्री में लोगो मिल जाता है। और इसका जो ग्रैब हैंडल है वो भी आपको रेड कलर का दिया गया है मैट फिनिश के साथ, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और इसकी जो टेल लैंप है वो वही पुरानी वाली मिल जाती है एलईडी की, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके दोनों साइड में आपको वही पुराने वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब के।
और इसके नीचे की साइड में आपको नंबर प्लेट और रिफ्लेक्टर मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में भी 150 का थ्री में लोगो, यहाँ भी आपको रेड कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। और इसके पीछे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है जो कि काफ़ी बड़ा है। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है जो कि पिलियन के लिए है। और इसका जो चेन सेट कवर है वो फुली मेटल का दिया गया है, फुली कवर्ड है। और यहाँ पर आपको टायर अगर देख सकते हो इसकी दूसरी साइड से। और यहाँ पर आपको जो है साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट भी दिया गया है और एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ पर फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके इंजन के ऊपर Bajaj DTSI की वेजिंग देखने को मिल जाती है और इसमें डुअल हॉर्न और यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का लेग गार्ड देखने को मिल जाता है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 149.5 सीसी का air cooled four stroke two valve twin spark BS6 DTSI fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 14 पीएस की, 8500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 13.25 एनएम का, 6500 आरपीएम पर इसका कर्ब वेट है 148 केजी। और इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 45 से 50 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अब चलते हैं इसके इंजन के दूसरी साइड में, तो यहाँ भी आपको और यहाँ पर किक स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ से आप इसके इंजन की डिजाइन को देख सकते हो। और इसके इंजन के नीचे की साइड में आपको एक इंजन काउल देखने को मिल जाता है ब्लैक कलर का, जो कि इसके इंजन को प्रोटेक्ट करता है धूल मिट्टी और बारिश और कीचड़ से। और यहाँ पर आपको जो है इसके इंजन के हेड के ऊपर ड्यूअल स्पार्क प्लग देखने को मिल जाता है, एक इसके दूसरी साइड में भी लगा है। यहाँ पर आपको एक ब्रेक पैड मिल जाता है और यहाँ पर आपको एक एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और इसका जो एग्जॉस्ट है वो ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है, जिसके ऊपर एक सिल्वर मैट फिनिश की प्लेट दी गई है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रही है। इसका जो एग्जॉस्ट है वही पुराना वाला दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिजाइन को देख सकते हैं। अब इसके इंजन के आगे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है एक ब्लैक कलर का कैटेलिटिक कन्वर्टर देखने को मिल जाता है जो कि बड़ा सा, इसके ऊपर भी मेटल की प्लेट मिल जाती है। और यहाँ पर आपको एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है इसके इंजन के हेड के ऊपर। तो अब मैं बात करूँ इसके प्राइस को लेकर तो Bajaj Pulsar 150 neon ABS BS6 की ऑन रोड कीमत है एक लाख बीस हजार दो सौ रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है Bajaj auto emporium Belgharia Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। मैं ऐसे ही नई नई बाइक और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।